हेलो दोस्तों आज मैं एक बाग फिर से एक पर्टिकुलर शेयर से रही बाते करने जारा हूं जिसका नाम है जैन साल टेक्नोलोजी लिमिटेड आई-ट का स्टॉक है जैसे कि मैंने अभी एक वीडियो बनाई है और इसमें आपको पता चल रही होगी कि आई-ट का इंडेक्स वीडियो बनाते रहते हैं तो आप क्या कर सकते हो आप सीख सकते हो कैसे देख सकते हो वीडियो देखे वीडियो देखे आपको समझ में आएगा कि small cap share ही क्यों क्यों क्योंकि पैसे यहीं परीवनने है बाकी अगर बारी क्या सीखनी है कि share क्यों भागता है share क्यों गिरता है कि share में किस तरीके से action कब और कहां पर हो सकता है वो सब चीज जानना है तो आप हमारे course को join कर सकते हो नीचे description में number है 8605-40501-8169-261037 दो number को save करिए साथ में यहाँ पर उस course को करके देखिए one to one classes होगी बहुत सारे फायदे आपको मिलते हुए नजर आएंगे जाके इन number पर contact करके देखिए आपको समझ में आएगा बाकी साथ में काम करना है त टेक्नोलोजी इस लिमिटेड है का इशेयर आइटी का शेयर है यहाँ पर आप देखेंगे पियर्स कंपने तो यहाँ पर आप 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 साइट में प्रदा चल जाओगे न तो आपको पदा चल लगा एडॉप्ट जनरेटिव एई सर्विस सेक्योरिटी है न तो AI इस सही रिलेतन हाँ पर कंपनी काम भी गर रही है is leading digital solution and technology service company it is a part of the Mumbai based RPG group and is a headquarter in Pune in India हाना तो पूने इचा में है न तो पूने इंडिया में है बात करें तो आप जाके इसके बारे में और ज्यादा पढ़ सकते हैं अगर हम यहां पर देखेंगे डाइवरेश्मेंड मेजर क्राइंट की बात करें क्राइंट न के कौन-कौन से है वह सब चीज आपको यहां पर पदा चलती हुए नजर आएगी तो एक बार्ण की वेबसा कंपनी के बारे में और भी वह सारी चीज़े हैं इंडस्ट्री के बारे में आप पढ़ सकते हो कहां पर किस तरीके का यह सेग्मेंट में कंपनी काम कर रही है एक पूरा एडिया लगता हुआ आपको नज़र आएगा कंपनी का काम क्या है वह आपको समझ में आ जाएगा तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं तो देखिए 13,751 क्रोड रुपे की कंपनी है मार्केट केप की बात करें तो स्मॉल केप है स्मॉल केप की जब भी बात होगी तो याद रखिएगा शेयर जब भाग रहा है तो अच्छा भाग रहा है कोई डाउट ही नहीं है बट जब गिर रहा है तो उसी तरीके से गिरता भी है तो इस चीट को भी अपने माइंड में हमीशा बैठा के रखना है कि पैसे बना के द इंची काम नहीं करते और करना चाहिए ठीक है यहां पर बात करें अउम सेल्स व्रोट सेल्स कुछ ऊछ खास है नहीं पॉफिट मार जिं की बात करें अगर रावन पे जिच ए SMITH करें नें तो और बात करें, नमबर से लेखे, तो इनके पीर्स देख सकते हो, इनके पीर्स से लेख सकते हो, यहां पर आपको समझ में आएगा, की कमपनी की जो सेल्स है, वो एवरेज सेल्स होती हुई नजर आई है, ठीक है, ऐसा कुछ extraordinary काम नहीं हो रहा है, तो इस चीज को आपको होगा यह नेट पॉफिट की बात करें तो यहां पर आप समझ देख सकते हैं नेट पॉफिट कंपनी का ठीक है अच्छा खासा प्रॉफिट आता हुए दिखाई दे रहा है कंपनी ठीक ठाक है आप मार्जिन करती हुए दिखाई दे रही है कौटली बेस पर थोड़ा सा गिर पॉफिट हो रहा है रिजर्व की बात करें कंपनी के रिजर्व लगाता बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं बॉरेंग कंपनी की यहां पर है थोड़ी बहुत घरती हुए नजर आ रही है जो की एक पॉजिटिव फेक्टर है इंवेस्टमेंट कंपनी का अच्छा कासा 1000 क्रो बोनस तो कंपनी ने एक बार बोनस भी दिया है बाई बैग भी किया है ठीक है तो अवरॉल बात करें कंपनी लॉंग टरम के पर से अगर कोई यहां पर लेना चाहता है और इस वालेटी लीटी को देखना चाहता है तो एक नीचे के भाव पर जब शेर गिरा हो उस टाइम पाई किया जाए तो कहीं न कहीं बनती हुगी नजर आ सकती है ऐसे शेरों में पर इस्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं याद रखिएगा कैश फ्लो इस पॉजिटिव नजर आते हैं और बात करें तो प्रमोटर्स के आप 49.2% के शेयर एस बने हुए है एफ पर DIA के पास लगातार होल्डिंग पहले कम होती हुए नजर आई ठीक है 24 से 13 पी आए 12 पी आए 11 पी आए और उसके बाद लगातार यहां पर बढ़ाते हुए नजर आ रहे तो FIs और DIA दोनों मार्च में यहां पर इन्हों नहीं से दारी बढ़ाई और वहां से शेयर की ब इन्वेश्टर जहां पर 38,000 है अब 2,25,000 इन्वेश्टर यहां पर बैटे हुए और कंपरी के बारे में जाना है तो यहां पर क्लिक करके न आप पढ़ सकते हो ट्रेट्स की बात कर रहे हैं तो यहां पर देख सकते हैं डेजिनेटर कोई परसन है ठीक है कंपनी के उन्हों ने लगभग जैन 2014 में 50,000 शेयर बेच है तो यह बाइंग सेली यहां पर चलती रहती है वो यहां पर आप देख सकते है बल्क डील ब्लॉक डील हाना यहां पर आप देख सकते है निपॉन ने भी यहां पर थोड़े बो शेयर 21 सप्टमबर 2023 को निकाले थे उससे पहले 20 सप कॉंटिटी यहां पर बेची है कुछ रखी हुई है तो यह सब चीज़ चलता रहते है अब बात करते हैं आपर कंपनी के चार्ट से लेटेश यह बताया है क्यों जा रहा है फंडामेंटल देखें ठीक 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 नजर आते हैं और FHDI का जिस तरीके से अट्रक्शन है वो एक अच्छी चीज़ अब बात करेंगे टेकनिकल से लेटेट और उससे पहले यह रिक्वेस्ट है चानल को सब्सक्राइब आयम स्मॉल काइप इन्वेस्टर को सब्सक्राइब बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को अन करें और बाइंक से लेंके रिकमेंडेशन ह है नहीं याद रखिएगा अपने financial advisor कुछ की study यहां पर करिएगा चीटों को सीखेंगे तो अच्छा पैसा बनेगा बाकी नीचे description में number है contact कर सकते हो पोर्स कर सकते हो साथ में काम कर सकते हो जैंसार की अगर हम बात करें चार्ट की तो यहां पर देखिए शेयर सबसे पहले तो एक breakout होता हुआ नजर आया है 2021 का ठीक है ना तो एक लंबा तीन साल का यहां पर धाई साल का यहां पर ब्रेक आउट होता हुआ नजर आया है तो अगर कोई यहां पर बाइंग सेलिंग के बारे में सोच रहा है ठीक है ना तो अपने फाइनिशल एडवाईजर और खुद की स्टडी के हिसाब से यहां पर देखिएगा दूसरा एक और ब्रेक आउट हुआ है जो कि ट्रेंड लाइन पर ब्रेक आउट हुआ है ठीक है तो लगबग लगबग लगबग अगर हम बात करें यहां से तो लगबग 30% के रिटन बनते हैं क्या तुरंत मिल जाएंगे पता नहीं क्या लेट मिलेंगे यह भी नहीं पता कब भागेगा तब भी नहीं पता बट इस्टिल चीजे मुझे यहां से अच्छी नजर आती है ठीक है मैं की रिकमेंडेशन नहीं है महीं है अपने फाइनीशेल द्वाइजर कुछ की करना है ठीक है कोई रिस्क ले सकता है तो आपने हिसाफ से लए कुछ है ज talents करें alone तो यह थे अ होगी ठीक है I am not sure जैन सार की बात करें तो जैन सार से लेजिर पहले बात में किया करता था हाँ आप फिर उसके बाद मैंने बीच में कम ही कर दिया है वीडियो पे ज्यादा भी शेयर पे बनाना तो इस्टिल यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइं सारिंग की रिकमेंडेशन नहीं है अपने फाइनेशल एडवाजा कुद की स्टाडी करें चानल के सब्सक्राइब बेल आइकन को ही टोल की नॉटिफिकेशन को अन करें थैंकी सो मुच गद ब्लेस